हेलो दोस्तो, वेलकम टू मैं चैनल, दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इंस्टागराम पे आप मुबाईल नंबर कैसे चेंज कर सकते हैं, बिना लॉगिंग किये दोस्तो वीडियो बहुत important है और वीडियो detail में आपको बताने वाला हूँ बहुत easy trick है तो आपको step by step देखना है कैसे यहाँ पर मैं अपना mobile number change करके दिखाता हूँ दोस्तो बहुत लोगों को यह problem आरी है बहुत लोगों ने मुझे DM और request किया है तो उन लोगों की request पर यह video में आपके लिए लेकर आया हूँ तो दोस्तो वीडियो आपको end डग देखना है और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो subscribe करके bell icon ज़रूर दबाए दोस्तो अभी शुरू करते हैं वीडियो सबसे पहले आपको गूगल Chrome पे जाना है Chrome से Instagram खोलना है जब आपको खोलते हो दोस्तोum तो यहाँ पे आपको एक setting दिखाई देती होगी तो setting में आपको जाना है यहाँ से सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको बहुत सारे option यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पर आपको help center पर click करना है help center पर जब आप click करते हो तो दोस्तों आपको login troubleshooting option दिखाई दे रहा होगा एक दम उपर ही है वहाँ पर आपको click करना है login troubleshooting पर जब आप वहाँ पर click करते हो दोस्तो login troubleshooting पर तब यहाँ पर बहुत सारे आपको option दिखाई दे रहेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर परिशान नहीं होना है यहाँ पर आपको एक option में दिखा रहा हूँ उस पर आपको click करना है जैसे कि can I do if I got lost access to the email or phone number उस पे ही आपको क्लिक करना है किसी और पर मत क्लिक करना उस पे जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे report a problem का option दिखाई दे रहा होगा अब यहाँ पे आपको क्या लिखना है दोस्तो यह मैं वदा दाओ जिससे आप अपना नमबर चेंज कर पाओगे दोस्तो तो यहाँ पे आप देखते रहे हैं मैं यहाँ पे क्या लिखने जा रहा हूँ तो दोस्तो अभी यहाँ पे देखते हैं मैं क्या लिखता हूँ तो शुरू करते हैं दोस्तो यहाँ पे आप लिखोगे सिंपल भाषा में I want to change my mobile number इतना ही लिखना है दोस्तो और आगे फिर लिखोगे आप without login I want to change mobile number without login जब आप यह लिखते हो तो उसकी नीचे आपको थोड़ा सा space देना है space देने के बाद आपको यहाँ पे user name मैंने लिखा है user name में आप अपने ID का सिर्फ user name दालना है आपको जब आप अपने user name दालोगे तो आपको फिर से एक बार space देना है space देने के बाद दोस्तों आप email ID लिखोगे जहाँ पे आपको login का link आएगा और link आएगा तभी आप अपने number चेंज कर पाओगे तो यहाँ पे आपको email ID दालना है correct email ID दालना है दोस्तों आपको proof के साथ दिखाऊँगा हमाई email ID पे कैसे आएगा तो यहाँ पे आपको space देके email ID लिखना है और email ID आपको correct वाले लिखना है कोई गलत मत डालना तो email ID जब आप डालते हो दोस्तों तो यहाँ पे आपको blue color में send पे click करना है जब आप send करते हो तो यहाँ पे तेको thank you for reporting this problem आता है तो उस पे आपको done पे click करना है यहाँ देख सकते हो जब आप done पे click करते हो तो दो मिनिट बाद आपको email आएगा जो भी आपको password रखना है वो आप password डालिए यहाँ पर और उसके बाद change password को option दिखाई दे रहा होगा आपको तो वहाँ से आप अपना password change कर सकते हो दोस्तों फिर उसके आपको blue पर click करके password आपका change होएगा फिर उसके बाद आपको यहाँ पर setting में जाना है दोस्तों और setting में जागे, आप mobile number change कर रहा है यहाँ पर दिखाएता हूँ added profile में जाना है added profile में जाओगे पर यहाँ पर contact number दिखाई दे रहा है phone number अब आपको जो numbers आपको change कर रहा है यहाँ पर number दाल सकते हो number जो आप डालोगे तो आपका number change होगा और submit कौ option दिखाई दे रहा है नीचे number जो भी डालना हो नंबर लाल के आपको सब्मिट करना है तो इसी तरह से आप बिना लॉग इन किये कैसे नंबर चेंज करते हो बता दिया हो दोस्तों आपको बहुत इजी ट्रीक है यह आप करके देखिए आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा और आपका काम भी हो जाएगा उमीद करतों यह वीडियो आपको पसंद दोएगी वीडियो लाइक करे और कमेंट करके ज़रू बता है दोस् सब्सक्राइब करके बैल आइक उन जरूर दोएगे दोस्तों ओके भाई गाइस टेक क्यार